नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड जो कुछ यहाँ पे जो बात करने वाले हैं। Unemployment रेट क्या हिमाचल प्रदेश में बढ़ रहा है या फिर घट रहा है, इसके बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो आइए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। टेलीग्राम चैनल पे मैं इसका जो पीडीएफ डाल देता हूँ, कोई भी नोटिफिकेशन होती है मैं वहाँ पे आपको जो है टेलीग्राम चैनल पे डाल देता हूँ, तो आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है। ठीक है, कोई भी नोटिफिकेशन होती है तो आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको जो है मिल जाती है। और SHUBHAM GK trick एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं और लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाला है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे आपको जो है मॉडर्न हिस्ट्री के notes, India GK plus HP GK के नोट्स मिल जाएंगे और आपको महात्मा गांधी के प्रिंसिपल्स के नोट्स जो है मिल जाएंगे आपको वहाँ पे। तो आप उसको जो परचेज कर सकते हैं पढ़ने के लिए। आपको जो है HPSSC exam में जो हर एक एग्जाम में जो हिमाचल एग्जाम में आपको वो काफ़ी मदद करेंगे, आप उसको जो परचेज कर सकते हैं। तो आज हम यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ें बात करेंगे कि क्या हिमाचल प्रदेश में जो बेरोजगारी बढ़ रही है, क्या हिमाचल प्रदेश जो बेरोजगारी में टॉप किया है, क्या हिमाचल प्रदेश में Unemployment बढ़ रहा है या फिर Unemployment घट रहा है, इसके बारे में हम यहाँ पे जो बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पे एक न्यूज़ दिखा देता हूँ आपको मैं। तो बेरोजगारी के ये एक आंकड़ा जारी किया गया है। सिंपल सिंपल सी बात करता हूँ, अगर मैं ओवरऑल इंडिया की बात करता हूँ तो Unemployment जो रेट है, जो Unemployment रेट है वो आपका डिक्रीज हो रहा है। क्या हो रहा है? डिक्रीज हो रहा है। ठीक है, क्योंकि इकोनॉमी आपकी जो खुल चुकी है, अर्थव्यवस्था आपकी जो चल रही है अच्छे से, ठीक है। तो ऐसे में जो आपका हर एक व्यक्ति को यहाँ पे बेरोज जो बेरोजगार व्यक्ति है उसको रोजगार मिल रहा है। तो ऐसे में इंडिया में ओवरऑल अगर जो है वो Unemployment रेट देखते हैं तो वो डिक्रीज हो रहा है। ठीक है, अर्थव्यवस्था के धीरे धीरे सामान्य स्थिति की ओर लौटने के साथ देश में बेरोजगारी की दर जो है वो घट रही है। Centre for monitoring Indian economy के मासिक आंकड़ों के मुताबिक देश में बेरोजगारी की दर फरवरी में आठ पॉइंट दस फीसदी थी, जो मार्च में जाओ सात पॉइंट छः प्रतिशत जाओ रह गई है। दो अप्रैल को यह अनुपात और घटकर सात पॉइंट पाँच प्रतिशत जाओ रह गया है। शहरी बेरोजगारी दर आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत है और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए जो है वो आपका सात पॉइंट एक फीसदी जो है वो रही है बेरोजगारी दर। तो अगर ऑल ओवर इंडिया बात करते हैं तो आपकी Unemployment रेट जो है वो घट घट रही है। क्यों घट रही है? क्योंकि आपकी जो अर्थव्यवस्था जो बंद हुई थी कोविड के दौरान पे, तो वो वापस जो पटरी पर आ चुकी है, वो उस स्थिति में आ चुकी है, वो रोजगार देने की स्थिति में जो आ चुकी है। ठीक है, अगर हम हिमाचल की बात करते हैं, हिमाचल प्रदेश में जो आपका सबसे पहले तो बात यहाँ पे बहुत, बहुत बात करता हूँ मैं जॉब्स की। तो जॉब्स के मामले में जाओ, जॉब्स देने के मामले में जाओ, हिमाचल प्रदेश जाओ फीसदी साबित हुआ है, या फिर जो हम ये बोल सकते हैं कि वो उन दस राज्यों में शुमार हुआ है जो जॉब्स नहीं दे पाए हैं लोगों को, अपने बच्चों को, ठीक है। हिमाचल रोजगार देने में असफल, टॉप टेन राज्यों में शुमार, ठीक है। हिमाचल प्रदेश जाओ रोजगार देने में असफल रहा है। अब सिंपल सी बात है, मैं यहाँ पे एक चीज आपको पॉइंट आउट करूंगा। जैसे कोविड की सिचुएशन थी, कोविड की सिचुएशन अब हिमाचल प्रदेश में क्या है, मैक्सिमम आपका जो टूरिज्म सेक्टर यहाँ पे देखने को मिलता है, होटलिंग सेक्टर आपको देखने को मिलता है। तो कोविड के समय पे जाओ टूरिज्म सेक्टर बिल्कुल जाओ बंद था, तो ऐसे में इस सेक्टर में जाओ रोजगार जाओ नहीं मिल पा रहा है आपके लोगों को, हिमाचल के लोगों को, तो इस वजह से भी जो बेरोजगारी दर बढ़ती है। दूसरा आपको याद रखना है कि हमारे यहाँ जो है वो हिमाचल प्रदेश में जितना भी इंडस्ट्री सेक्टर है वो जनरली आपका जो फार्मास्यूटिकल्स उद्योग है हमारे, चाहे आप बद्दी बरोटी वाला नाले-, नालागढ़ में देख लो, चाहे आप जाओ कहीं भी हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिला में देख लो, सारे के सारे फार्मास्यूटिकल्स जो उद्योग हैं। तो ऐसे में यहाँ पर फार्मास्यूटिकल्स के जो उद्योग के जो बच्चे थे उनको तो रोजगार मिला, लेकिन जो अदर कंपनीज के जो, जो अदर कंपनीज थी जिनका मैनेजर बाहर से आता था कोई, तो उनका रोजगार जो है यहाँ से छिन गया, ठीक है। तो उस वजह से भी जो Unemployment रेट बढ़ गया, ठीक है। तो काफी सारे इसके रीजन होते हैं जिसकी वजह से Unemployment रेट जो है वो बढ़ गया था, ठीक है। लॉकडाउन के समय पे जो स्कूल्स जो है वो काफी बंद रहे, तो ऐसे में जो प्राइवेट स्कूल में जो टीचर्स पढ़ाते थे तो उनका भी जो रोजगार जो काफी हद तक जो छीना गया, ठीक है, लॉकडाउन के समय पे। और भी बहुत सारे ऐसे जो वर्कर्स हैं जिनका जो रोजगार जो छिन गया हिमाचल प्रदेश के अंदर नहीं पूरे देश के अंदर। तो अब यहाँ पे देखो हिमाचल प्रदेश जो Unemployment की जो श्रेणी में है और वो टॉप श्रेणी में है, ठीक है, कि जॉब्स देने में के मामले में हिमाचल प्रदेश जो फीसदी रहा है। सिंपल सी बात करते हैं, आठ लाख के आसपास हिमाचल प्रदेश में बेरोजगार हैं। कितने? आठ लाख के आसपास जो है हिमाचल प्रदेश में जो बेरोजगार हैं। तो हिमाचल प्रदेश सरकार से मैं यही अनुरोध करता हूं कि ये जो आठ लाख जो ये Unemployment रेट बढ़ रहा है उसको कम किया जाए और आठ लाख जो बेरोजगार हैं उनको रोजगार देने की जाओ संभावना जाओ पूर्ण रूप से जाओ उनको जो पूरा जताई जाए, ठीक है। उनको जो आठ लाख जो लोग बेरोजगार हैं उनको जो रोजगार जो है जल्द से जल्द जो प्रोवाइड किया जाए, ठीक है। जो भर्तियां पेंडिंग है, जैसे चार हजार शिक्षकों की भर्ती जो पेंडिंग है उसको भी जो कंडक्ट करवाया जाए, ठीक है।
और जो आपने जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का एग्ज़ाम जो है लिया था वो भी आपका जो है सुप्रीम कोर्ट में मामला पड़ा है, उसको भी जो है आप भर्ती कीजिए अच्छे से। जेबीटी के रिक्रूटमेंट जो है आपके पड़े हुए हैं उसको भी जो है भर्ती कीजिए अच्छे से, ठीक है। कोई भी टीचिंग एग्ज़ाम या कोई भी पिछले एग्ज़ाम्स जो है वो जो लटके पड़े हैं कोर्स में, उसको भी जो है जल्दी से जल्दी जो है निपटाइए। तो ऐसे में जो है कुछ लोगों को जो है यहाँ पे रोजगार जो है मिल जाएगा। और प्राइवेट सेक्टर की जो इन कंपनीज हैं उसमें भी जो है रोजगार के द्वारा जो है खोला जाए हिमाचल प्रदेश के लोगों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि छत्तीसगढ़ जो है वो आपका बेरोजगारी दर अब तक के न्यूनतम स्तर पर है वहाँ पे, और गुजरात और कर्नाटक के जो हालात हैं वहाँ पे अच्छे हैं, ठीक है। तो बस इतना सा याद रख बताना था आपको कि हिमाचल प्रदेश जो है बेरोजगारी की ओर बढ़ रहा है। तो हम हमें क्या करना चाहिए, हमें Unemployment रेट को जो है कम करने की कोशिश करनी पड़ेगी, ठीक है। Unemployment रेट को जो है कम करने की कोशिश करनी पड़ेगी। और ऐसे में मैं हिमाचल सरकार से जो है यही दरख्वास्त करूंगा कि इस Unemployment रेट को जो है कम किया जाए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही है, कल फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।